ये सारे स्टूल हटाइए हटाइए, आइए अहमर, हेड या टेल करें। निके आपकी कॉल है, चलो भाई दो बॉलें करा दो यार। हाँ, और आज जो भी जीतेगा इजी कलर की जानिब से बाइक है उनके लिए। पाकिस्तान का पहला synthetic hair colour, one nation one colour, easy colour. हटाओ हटाओ जल्दी करो, तीन पॉइंट का Game है, जान लगा दें। नहीं भाई मैं किसी साइड में नहीं हूं, सही करा, अपनी वाली करा, कैश दूं। चलें, ये थोड़ा सा कैमरा पीछे करें, कैमरामैन किधर है? कैमरा पीछे करें भाई, आपकी बैटिंग है। ओके डन है, हट जाओ जैसी, चलो आओ। ये जंप करनी होती है ना, तुम लोगों की बैटिंग है, हट जाओ। अरीशे बैठ जाओ, तुम एंजॉय करो लाइफ को।
और आज एक मर्तबा फिर दोनों टीमों को खुशामदीद कहते हैं।
इसमें पीछे आओ, बिल्कुल बिल्कुल पीछे आओ, उधर हो।
और आज का मुकाबला होगा Ticktockers versus champions league.
कौन है एम्पायर, कौन है? गॉसिप गुरु। ये रेडी, play ball,
अहमर और जैसी opening बल्लेबाज चैंपियंस लीग की जानिब से, और शानदार बॉल, और यहां पर पहली बॉल पर चकमा दिया अहमर को। नबील आए अगली बॉल की, और इस बार बॉल पिलर पर लगने के बाद सीधा बाउंड्री लाइन से बाहर। दो बॉले चार रन्स। नबील आए अगली बॉल की, और इस बार अहमर का भरपूर कलाइयों का इस्तेमाल और बॉल सीधा तेजी के साथ बाउंड्री लाइन से बाहर।
well played, well played,
तीन बॉले बारह रन, आठ रन, और मजीद चार रन का इजाफा। इसका मतलब मैंने सही कहा था कि बारह रन, और आज अहमर ने पहले ही ओवर में चौकों की बारिश कर दी अपनी टीम के लिए।
क्या बात है अमर, दुआ लगना जाए,
नबील ने अगली गेंद की और एक बार फिर यहां पर वार्निंग दी गई है अहमर को कि अब अहमर आप तेज शॉट नहीं खेल सकते।
यहां लगना जाए बॉल तुम लोगों को।
पांच बॉले बारह रन, और इस बार शानदार ड्राइव और दोनों फील्डर के बीच में से बॉल होता हुआ तेजी के साथ बाउंड्री लाइन से बाहर, और उसी के साथ पहले ओवर का खेल मुकम्मल। पहले ओवर के अख्ताम पर चैंपियंस लीग का बढ़ता हुआ स्कोर सोलह रन। शानदार आगाज champions league का, और अहमर आज जारियाना अंदाज से बैटिंग करते हुए चैंपियंस लीग के लिए।
Well played Ahmar,
निकी, और इस बार बहुत सीधा तायरान के हाथों में, और वन टिप आउट हुए यहां पर जैजी। और आपको पता है कि खुश के Cricket का फैसल भाई आउट है, वन टिप आउट है, और वन टिप
out है, वन टिप है।
वो किधर है? इनायत किधर है?
और निकी ने पहले ही बॉल पर कामयाबी हासिल की अपनी टीम के लिए।
आओ।
कंजा सामना करेंगी और इस बार बॉल कर दिया और इस बार कंजा इस स्लो बॉल को ना समझ सकी और बॉल फ्लोर पर पड़ने के बाद सीधा विकेटों में। और निकी के पास ये हैट्रिक चांस है और देखते हैं कि निकी अपनी हैट्रिक मुकम्मल कर पाते हैं या नहीं। और इस बार करीबी मामला, बाबर इंजीनियर अपील करते हुए अंपायर से और अंपायर का इशारा not out और अच्छी अपील की बाबर ने फौरन।
नहीं, ओए ओए ओए।
निकी अच्छी बॉलिंग करते हुए और अंपायर का इशारा चेक करेंगे।
अच्छा, बाबर के हाथ में बॉल आ जाए उसको लगता है कॉट बिहाइंड है।
<laughs> और आज बहुत ही ज्यादा एनर्जेटिक है बाबर इस मामले में। और इस बार मलिक इनायत का भरपूर कलाइयों का इस्तेमाल पर बॉल तेजी के साथ बाउंड्री लाइन से बाहर, बढ़ता हुआ स्कोर बीस रन। निकी आए, बॉल के उठाकर खेल दिया और इस बार बॉल सीधा तायरान के हाथों में और एक और नुकसान।
दुआ का मोबाइल ले लो कंजा, दुआ का मोबाइल ले लो,
और उसी के साथ दो ओवर्स का खेल मुकम्मल। दो ओवर्स के इख्तिताम पर चैंपियंस लीग का बढ़ता हुआ स्कोर बीस रन। चैंपियंस लीग ने अच्छा स्कोर बनाया और तीसरा ओवर करेंगी ईशा।
करवा लो जैजी से। एक मिनट एक मिनट, दुआ का रनर है।
ईशा एक मिनट, ईशा बहुत जल्दी में है आज। और तायरान समझाते हुए ईशा को, हालांकि तायरान को खुद नहीं पता कि बॉलिंग किस तरह की जाती है, लेकिन वो ईशा को ट्रेनिंग जरूर देते हैं। यस ईशा
यस,
अंपायर के पास से गुजरे, फुल टॉस बॉल। फैसल भाई नो बॉल
वाइड वाइड वाइड।
और मजीद तीन रन्स का इजाफा,
नहीं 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 हुआ, तीन एक रन मिला,
एक रन मिला है सिर्फ। ईशा ने बॉल की और इस बार
बच गया बच गया बच गया बच गया।
और यहां पर
बोर्ड से ऊपर जाती आउट था,
एक चांस मिला है बहुत ही जबरदस्त अहमर को, और अहमर को बहुत ख्याल से बैटिंग करनी होगी, कोई तेज शॉट नहीं खेल सकते अहमर।
बोर्ड से ऊपर जाती आउट।
और इस बार स्वीप किया और मजीद चार रन का इजाफा
फील्ड तो करो।
और इस चार रन के साथ बढ़ता हुआ स्कोर
एक मिनट तायरान मौजा इधर हो।
उनतीस रन। और फैसल भाई की तरफ से फील्डिंग में थोड़ी सी तब्दीली की गई, ईशा अगली बॉल करेंगे और इस बार इनसाइड एज हुआ और बाल बाल बचे अहमर इस बॉल पर। ईशा अगली गेंद फेंकने के लिए तैयार, फुल टॉस बॉल और इस बार बाबर ने कैच ड्रॉप किया और मजीद दो रन का इजाफा होगा चैंपियंस लीग के स्कोर में। थर्टी वन। अली भाई बॉल बताएं, चार गेंदें इकतीस रन। ईशा अपने ओवर की पांचवी गेंद करेंगे और इस बार अहमर का शानदार straight drive, the next boundary for Champions League, और इस चार रन के साथ बढ़ता हुआ स्कोर पैंतीस रन, पांच बॉले पैंतीस रन।
बहुत अच्छा स्कोर है।
ईशा अपने ओवर की आखिरी बॉल करेंगी, अहमर सामना करने के लिए तैयार और इस बार यॉर्कर बॉल और अंपायर का इशारा चार रन के लिए, और इस ओवर के साथ चैंपियंस लीग का बढ़ता हुआ स्कोर उनतालीस रन।
हो गया तुम्हारा,
और टिकटॉकर्स को यह मैच जीतने के लिए अट्ठारह गेंदों पर चालीस रन्स दरकार, जो कि एक बड़ा स्कोर है टिकटॉकर्स के लिए।
आ जाओ।
और अगर आज का मैच चैंपियंस लीग को जीतना है तो टिकटॉकर्स के लिए मजीद मुश्किल बनाना होगा।
लारा को हटा दो, तुम करो फील्ड, वो डरती है फील्ड करते हुए।
और टिकटॉकर्स के दोनों बल्लेबाज तायरान और नबील अपने अपने पॉइंट पर मौजूद।
दुआ वहां जाओ ना, लारा को हटा दो, बैठ जाओ।
और चैंपियंस लीग की जानिब से जैजी करेंगे पहला ओवर,
डरती हो ना तुम।
नबील सामना करेंगे जैजी का। जैजी आए बॉल की और यहां पर जैजी को वार्निंग दी गई है कि वो थोड़ी स्लो बॉल करें, थोड़ा तेज बॉल था ये।
आ, थोड़ा पीछे हो जाओ,
जैजी अगली बॉल करेंगे, अंपायर के पास से गुजरे बॉल की और इस बार फैसल भाई वार्निंग करनी है, यहां पे वार्निंग देनी है। और इस बार नबील का भरपूर कदमों का इस्तेमाल और यहां पर इस कैच को पकड़ सकते थे मलिक इनायत, लेकिन मलिक इनायत ने इस कैच को ड्रॉप किया। और इस बार अहमर की जानिब से शानदार फील्डिंग, अहमर की परफॉर्मेंस बहुत जबरदस्त आज के मैच में। और एक बहुत बड़ा व्हाइट बॉल था लेकिन इस पे बल्ला लगाया नबील ने। और यहां पर वार्निंग दी गई है नबील को कि नबील अब आप तेज शॉट नहीं खेल सकते।
मुंह बच गया उसका। दुआ पीछे होकर खड़ी हो
पांच बॉले आठ रन, जैसी आए बॉल की और इस बार बाबर अपील करते हुए और उसी के साथ पहले ओवर का खेल मुकम्मल।
और और चल है
पहले ओवर के इख्तिताम पर टिकटॉकर्स का बढ़ता हुआ स्कोर आठ रन।
झूठा
अहमर करेंगे दूसरा ओवर, तायरन सामना करेंगे। अहमर आए बॉल की और इस बार लेग स्टंप पर खेल दिया और दोनों बल्लेबाजों ने तेजी के साथ इस रन को मुकम्मल किया।
यार, नो बॉल तो देखो यार।
फैसल भाई फुल स्टेप नहीं है, यहां से किए बॉल। अगर फुल स्टेप होगा, अगर ये अगर ये यहां से बॉल करेगा, सुनो, अगर ये यहां से बॉल करेगा तो फुल स्टेप ना होगी, लेकिन इसने यहां से बॉल की है।
ठीक है,
मैं देख रहा हूं नबील, मैं देख रहा हूं, मैं देख रहा हूं, आप बेफिक्र रहें, किसी किस्म की बेईमानी नहीं होगी इस मैच के अंदर। फुल मेरिट पर मैच है ये। हमारा है बॉल की और इस बार नबील बीट हुए और यकीनन यहां पर नबील एल बी डब्ल्यू होते अगर हमारे पास ये हार्ड बॉल की Cricket होती।
सीधा तो खेल लो पहले।
एमआर आपको बॉल विकेट के पीछे से करनी है। एमआर आए बॉल की स्लो बॉल, इस बार यकीनन बाबर के पास जगह नहीं थी, वरना बाबर जरूर ट्राई करते इसको कैच को पकड़ने के लिए।
एम आर आई बॉल की और इस बार भी गली की जानिब खेल दिए नबील ने, मगर इस बार भी कोई रन ना बन सका। चार बॉले नौ रन। एम आर आई बॉल की और फाइन लेग पर खेल दिया और मजीद एक रन का इजाफा। पांच बॉले दस रन।
गुड ओवर अमर, कोई बाउंड्री नहीं है।
अहमद अपने ओवर की आखिरी बॉल करेंगे और इस बार एक मरतबा फिर अहमद ने शानदार बॉलिंग की और उसी के साथ दो ओवर्स का खेल मुकम्मल।
क्या बाउंड्री हुई है,
दो ओवर्स के अख्ताम पर टिकटॉकर्स का रुका हुआ स्कोर दस रन और छह गेंदों पर टिकटॉकर्स को यह मैच जीतने के लिए तीस रन्स दरकार और बहुत बड़ा स्कोर है टिकटॉकर्स के लिए ये। और यकीनन अगर ये लोग लगातार चौके भी लगाते हैं छह बॉलों पर तो फिर भी चौबीस रन मिलेंगे।
सही कह रही है।
अगर नौ बॉल होती है या व्हाइट बॉल्स होती हैं तो ही टिकटॉकर्स जीत सकते हैं ये मैच।
छह चौके भी मार दें तो जीतते हो तुम तो,
कंजा करेंगे आखिरी ओवर और मजीद चार रन्स का इजाफा टिकटॉकर्स के स्कोर में।
छह चौके भी मारते हैं तो जीतते हो।
एक बॉल चौदह रन्स। कंजा ने बॉल की और बहुत बड़ा व्हाइट बॉल और इस व्हाइट बॉल के साथ बढ़ता हुआ स्कोर बारह रन्स। कंजा ने बॉल की सोलह रन्स, एक बॉल सोलह रन्स और एक और व्हाइट बॉल कर दिए कंजा ने। और I think कंजा अपनी हैट्रिक मुकम्मल करना चाहते हैं और मलिक इनायत समझाने आए थे कंजा को। अलिफ भाई बॉल्स बताइएगा।
एक बॉल हुई है,
एक बॉल, अभी तक सिर्फ एक बॉल हुई है कंजा की। कंजा ने बॉल की और यकीनन ये भी व्हाइट बॉल थी, मगर बल्ला लगाया नबील ने और मजीद चार रन का इजाफा टिकटॉकर्स के स्कोर में। कंजा ने बॉल की और इसका भरपूर फायदा उठा सकते थे नबील और इस बार भी बीट हुए और I think बहुत स्लो बॉल थी ये। कंजा ने अपने ओवर की चौथी गेंद की और ये भी व्हाइट बॉल और इस व्हाइट बॉल के साथ बढ़ता हुआ स्कोर अलिफ भाई बाईस रन और इस बार अंपायर का इशारा आउट। और यहां पर नबील को इससे पहले भी वार्निंग दी गई थी कि अगर डग आउट से बॉल ऊपर जाएगा
आउट है बहन,
तो नबील आउट होंगे और यकीनी तौर पर आउट हुए और तकरीबन निन्यानवे परसेंट ये मैच चैंपियंस लीग के हिस्से में आ चुका है और तकरीबन ये मैच आज चैंपियंस लीग जीत चुके हैं क्योंकि एक बहुत बड़ा स्कोर है टिकटॉकर्स के लिए भी, भी ये मैच जीतने के लिए।
आउट है, आउट है।
कंजा अगली बॉल करने के लिए तैयार,
मैं चाहूं भी तो नहीं जीत सकते।
दो बॉलें बाकी हैं कंजा के ओवर की। कंजा ने बॉल की और इस बार फैसल भाई कट करना चाहते थे मगर बीट हुए।
ओए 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 ओए, Last ball.
यहां मारो।
कंजा अपने ओवर की आखिरी गेंद करेंगी, फैसल भाई सामना करेंगे और ये चार रन भी टिकटॉकर्स को ये मैच नहीं जितवा पा सका।
Three point champions league. नहीं, एक मिनट, क्या कह रहे हैं? साइलेंट, म्यूजिक बंद करो यार। ओ दोबारा आओ, दोबारा आओ, सॉरी, दो बॉलों पे आठ रन चाहिए। नहीं नहीं, दो, तुम आउट हो, निकी आएगा। दो बॉलों पे आठ रन चाहिए। क्या हुआ? दो बॉलों पे अठारह रन थे, वही तो मैं कह रहा हूं, कैसे हो सकता है? नहीं नहीं, कर भी लो, चार वाइडें हुई हैं भाई। तीस, एक मिनट साइलेंस, इधर आओ, कैमरे के आगे नहीं खड़ी हो। छह बॉलों पे तीस रन चाहिए, ठीक है। उसने कितने चौके मारे? कितने हो गए?
आठ रन।
चौदह रन रह गए ना। दो बॉलों पे चौदह रन नहीं हो सकते, नहीं हो सकता। पा, पांच बॉलें हो गई।
Well played, well played.
So easy colour की बाइक चैंपियंस के लिए। अरे भाई गिरा मत देना, क्या कर रहा है? ब्रेक तो छोड़ो,
ब्रेक से पाओ हटाओ मैडम।
बस छोड़ दो, उतरो, गिरेंगी दोनों, यहां खड़ी करो। चलो इस बार दिल को थपथपाएं और धड़कनों को जगाएं। ऊंची नाक वाली टीम्स की अकड़ की रस्सी नई टीम्स की जुनून की आग से जलेगी, क्योंकि खेलेंगी टीम्स पांच। सब तूफानी होगा इस लीग में। Welcome to Khush Raho Pakistan Ramzan League twenty twenty one.
Khush Raho Pakistan पहली रमजान से चांद रात तक दोपहर तीन बजे सिर्फ बोल एंटरटेनमेंट पर।